हेलो ब्रियोन कैसे हैं आप सभी उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों सिबिल कोट की तरब से आने वाली नई भरतियों का इंतजार कर रहें सभी केंडिडेट के लिए बहुत ही बड़ी खुसकबरी आ चुकी है फाइली सिबिल कोट की तरब से नई भरतियों के नोडिफिकेशन आ चुके हैं इस बीडियो में आपको इस विकेंसी की A to Z complete information मिलने वाली है सिबिल कोट की तरब से प्यून और इस्टोनो ग्राफर के बदो पर भरतियों के नोडिफिकेशन और आपेदन करने के लिए लिंक भी activate कर दिये गए हैं जिसकी आखरी डेट आने वाली 18 जुलाई 2024 होने वाली है दिये गए समय में आपको online आभीदन करना होगा घर बैठे अपने mobile phone के माध्यम से आप लोग चाहें तो आभीदन कर सकते हैं इसके लाब आपको बता दें आपको आभीदन online ही करने होंगे सेल्डी दोनों पोश्ट पर काफी अच्छी है फोरम फीस भी दोनों पोश्ट की अलग अलग है इसलिए आपको जो एक्स्टा जानकारी है जैसे सेलेक्शन के बारे में सेल्डी के बारे में अप्लीकेशन फीस के बारे में उसको हम notification डाउनलोड करके दिखाएंगे आप तो वीडियो को लाइक करिएगा और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को आउन करना बिल्कुल भी मिस्ट मत करिएगा आएए चलते हैं आज के अपने में टॉपिक ऑफिसल वेबसाइट प्लस नोटिफिक पर दोस्तों आपको आवीदन करने का नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिसक्रप्शन में दे दिया गया आप लोग क्लिक करके इस मेच पर आसकते हैं इसके अलाबा यहां पर आने के बाद सबसे पहला काम करेंगे वर्टसप ग्रुक को जोईन है यहां पर देखें सीटी सिबिल कोड की तरब से डिक्यूट मेंट है दोजार चौविस के लिए अधिक ज्यानकारी के लिए गूगल सर्च करेंगे नोकरीकबर.com आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी इंपोर्टेंट डेट्स की बात करते हैं तो 18 जून 2024 से लेकर आभीदन अल्रेडी सुरू हो चुके हैं जिसकी आकरी डेट 18 जुलाई 2024 की है इसके बाद अप्लीकेशन फीस है दोनों ही पोश्ट यानि की प्यून और इस तोनों ग्रापर के लिए अप्लीकेशन फीस अलग अलग है के टेक्री वाइस भी अलग अलग है और पोश्ट वाइस भी अलग अलग है इसलिए इसको हम नोडिकेशन के अंदर आपको दिखाएंगे इसके बाद आपकी उम्र क्या होनी चाहिए तो कम से कम यहां पे 18 साल और अधिक सरीक फोटी यानि की 40 साल तक के के के बारे में दो तरह की पोश्टे हैं तो प्यून के लिए कक्षा आठवी पास केंडिडेट आभीधन करेंगे और दूसरी जो सिकन्ड पोश्ट है इस टोनोगराफर के उसके लिए क्रेडिवेशन चाहिए होगा और इंडिया लेबल पर आप लोग इसके लिए आभीधन क कर सकते हैं इसके बाद अगर हम बात करें बेथन के बारे में तो सेल्दी आपकी 17,000 रुपए स्टार्टिंग प्यून की ले करके 82,000 रुपए 900 तक यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी इसके बाद है आपका सेलेक्शन सेलेक्शन आपका एक्जाम के बेसिस पे होगा रानकारी यहाँ पर दी गई है तो इसको आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इसके बाद है सम यूस्पूल इंपोर्टेंट लिंक यानि की कुछ जरूरी महत्वपूर्ण लिंक यहाँ पर दिये गया है जैसे अपलाई करने का नोडिफिकेशन डाउनलोड करने का और और इसल वेबसाइट शेकाउट करने का तो अपलाई करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे एक बार आपको क्लिक करके दिखा देते हैं यहाँ पर सिबिल कोट पर आ गया नियू अप्लिकेशन यहाँ पर है देख सकते हैं ऑनलाइन अप्लिकेशन डिक्यूट्मेंट है ग्रूप D के अंदर प्यून की है तो आप किसी भी पोश्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और आसानी से इस फोरम को भर के अपलाई कर सकते हैं अभी मैं आपको एक बार जो है तो नोटिफिकेशन डाउनलूड करके दिखा देता हूँ इसके लिए आपको क्लिक करना होगा क्लिक करने के साथ पीडियाप की साहता से आप लोग यहाँ पर अपना पीडियाप ओपन करेंगे इसके अंदर बताया गया है कि 18 जून 2024 के दिन का यह नोटिफिकेशन है और यहाँ पर देखिएगा जो जो चीजे मैं आपको दिखाऊंगा विकेंसी फर्ष्ट यहाँ पर है इस पर फोकस करिएगा पहली तो इंगलिस इस्टोनोग्राफर गुरूप B की विकेंसी है इसके अंदर गुरूप D की भी विकेंसी है बी नंबर पे और यहाँ पर क्टेगरी भी देख सकते हैं इसके बाद दोनों की सेल्डी है सेल्डी यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे इंगलिस इस्टोनोग्राफर के लिए 32,100 रुपय से लेकर 82,900 और गुरूप D प्यूण के लिए 17,000 से लेकर 43,600 रुपय तक आपको मिलेगा आपकी आपीदन करने की कम से कम 18 साल होनी चेहे और यहाँ पे गुरूप D के अंदर प्यूण के पदों पर 35 शूट के साथ में 43 और 45 साल तक के कैंडिडेट आपिदन कर सकते हैं इसके बाद यहाँ से और नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन भी बताया गया है उसको भी आप लोग यह प्रोसेस को आप लोग यहां पर देख सकते हैं नीचे आने पर आपको एक शीज देखने को मिलेगी यहां पर अप्लीकेशन फीस इंगलिस इस्टोनोगरापर के लिए जर्नल के अंदर 400 SC और EWS के लिए 350 और PUN के लिए जर्नल में 200 और SC ST EWS के लिए 200 रखा गया है उसके बाद भी कई सारी चीजे हैं जो कि आप लोग यहां पर आसानी से देख सकते हैं दोस्तों अगर वीडियो में दीगे इनफोर्मेशन आपको आपके काम की लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजेगा और ऐसी ही वीडियो की अपडेट आगे भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल लोडिविकेशन को आन जरूर करिएगा मिलते हैं अगरी वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद